आज कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर जो हमने प्रिवेस्न वीडियो डिसकस किया हुआ था गार्डिंग दी ट्रांस्फर्मेशन फ्रॉम डेल्टा डुस्टर और स्टारू डेल्टा तो कुछ मैं आपको यहाँ पर एक एक्जाम्पल करते हुए यहाँ पर समया स्टेश को डिसकस करेंगे ओके आए देखते हैं उस प्रॉलम को और उसको सॉल्ड करने की कोशिश करते ह हुआ है जिसना कि आप देख रहे हैं यहा बस यहां पर सेट्रिकर सर्किट रोओ और एक्क्शन में हमें करना क्या है आए इस इस स्कॉश्ट以 ascма में मालेजिए हमारे पास यह दो टर्मिनल लिए हैं यहां पर बोल रहा है टर्मिनल ब्र्य मेड्र और यह बोल रहा है भाई यह जो problem है ना यह तो भाई बहुत ही मुश्किल problem है इसको हम solve कैसे करेंगे इस बारे में परसा आपको उतना idea नहीं हो रहा होगा लेकिन मैं आपको बनाता हूँ step by step हम कैसे problem को solve करेंगे और कैसे हम इस terminal A और B के बीच में यहाँ पर equivalent resistance नилось निकालेंगे हमें करना क्या है हमें इस A और इस terminal B के बीच में क्या निकालना है हमें तो क्या निकालना है हमको total resistance क्या करना है यहाँ पर point out करना है अब देखिए यहाँपस अब जब भी हमें quelque resistance न्िकालना है जैसा कि मैंने आपको basic concept में बताया हुआ है कि हमें सबसे फिल identify करना होगा कि इसमें से कौन सा resistance सीरीज में है और कोन सा resistance क्या है पईरलल में है तो यदी जिए निमान लिजे हम यहां पर कोई करेंगे आई करके तो यह करेंट डिवाइट हो जाएगा आई वन और आई टू में उसका कहने का मतलब है कि यह जो हमारा यहां पर यहां पर आई वन जा रहा है इस पर्टिकुलर नोट पे तो आई वन फिर से यहां पर थाटी ओम और ट्वेटिफॉर ओम में डिवाइड हो जाएगा उसका मतलब अगें फिर से क्या है कि जो ट्वेंटी ओम है यहां पर से पैलल कॉंबेनेशन में आएगा ओके तो भाई यहां पर सारे ही रेजिस्टेंस आपस में पैलल नजर आ रहे हैं बट क्या एक्चल में ऐसा है आईए इस इसको देखते हैं अब यदि हमें इस प्रॉल्लम को सॉल्ल करना है तो हम इसको जो हमने टॉपिक प्रिवेस्ली वीडियो में डिसकस किया हुआ है प्रॉ दिया हुआ है यहां पर लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है और यहां पर लिखा हुआ है तो आप यदि हम यहां पर देखें तो यदि मानले जिए इसका हम को स्टार फॉर्म निकालना है क्या निकालना है इ रेक से इसको डिनोय तकी और डिनोय कर दिया और जैट से तो और तो नेटर दिया है कितनी हो जाएगा रए इंटी आरपे आरश्यप अपान और बस और और प्लियो को जाएगा सेंस्थेट को अप्लाइक करने एंस पर्टीउर्टर शंरूल को चीट मैं यहां पर symbol बोल देता हूँ, ताकि आपको clear रहे हैं आपस, यह हो गया A, यह हो गया B, और यह हो गया C, तो A से B, B से C और C से, यह हमारे data formation हो रहा है, यदि हम इसको convert करने star में, इस circuit बहुत easy बन जाएगा, आगे देखते हैं कैसे, यह देखिए, यह मैंने इसको star में convert कर रह हो गया, माल लेचे समझने के लिए मैं बोल देता हूँ, यह है Rx और यह है Ry, और यह कितना हो गया, यह हो गया Rz, तो यदि हमें Rx की value निकाल ली है, दिखिए यहां पस, Rx किसके बिच में credit है, यहां पस, वो connected है, R A और R C के बीच में, Rx यहां पकिसके बिच में credit है, 20 20 और 50 के बीच में, same concept apply करेंगे, यह क्या हो जाएगा, 20 into, हम लिखेंगे 50 upon the total resistance of the circuit, 50 plus 30 plus 20, तो क्या लिखेंगे, 50 plus 30 plus 20 हो जाएगा, तो यह कितना हो जाएगा, solve करेंगे यहां पस से, तो यह हो जाएगा, 1000, और यह कितना हो गया, यहां पस से, 100, बल्लाब यह कितना हो जा similarly हम यहां पस से, ry भी निकाल सकते हैं, तो ry के value कितनी करेंगे, देखिए हैं यहां पस, ry कहां पर connect हो रहा है, 20 और 30 हों के बीच में, तो क्या करेंगे, यहां पस 20 into 30, same concept में apply कर रहा हूं, 30 into 20 into 30 upon the same resistance कितना है, यहां पस 100, यह कितना हो गया, 600 by 100, बल्लाब यह कितना हो गया यह हो गया, 600, similarly हम यहां पर निकाल सकते हैं, rz की value, rz की value हम यहां पर निकालेंगे, तो देखिए हैं यहां पस rz कहां पर connect हो रहा है, rz connect हो रहा है, 50 और 30 हों के बीच में, तो हम कर देंगे 50 into 30 upon total resistance, तो यह कितना हो गया, यहां पस solve करेंगे, तो यह हो गया, 500 by 100, बल्ला अभी हम को rz की value मालू है, ry की value मालू है, और rz की value मालू है, हम इस value को यहां पर put कर देते हैं, तो rz की value कितनी आई है, यह आई है 10 ohm, यह हो गया 10 ohm, ry की value कितनी आई है, ry की value आई है 6 ohm, और यह हम बात कर रहें, rz की value कितनी आई हुई है, तो यह यहां पर देखिए यह आई हुए है 15 हूं अब हम इस ब्राँच को हम इस प्राइब के सकते हैं बलब जू हमेरा डेल्टा सरकृٹ है वो यहां पस क्या हो जाएगा हो जाएगा तो क्या बचेगा सिर्फ बचेगा स्टार क्या बचेगा वहां पस से स्टार क्योंकि हमने डेल्टा को स्टार में यहां पस से कनवर्ट कर लिया है यह देखिए यहां पस जो डेल्टा है उसको हमने यहां पस स्टार में कनवर्ट कर लिया है अब आप देखेंगे अब यहां पर आप देखेंगे तो यह जो ये जो जो सिक्स होँम से नहीं हो रहा है कि बैस ABOUT g आप आप कर दिए जिस भी ब्राइंच जाकर वहां पर देख सकते हैं क्या करना है यह कि करेंट के यहां-बॉयव अलग होगती है। busic concept यहाँ पर देखिए यह जो एसको मैं ले लेता हूँ आई-वन इसको लेता हूँ आई-टु यह जो आई-वन करेंट है यह सीट्ट सों में जाएगा और यहीं जो आई-वन करेंट तोस्ट्विस्ट करेंट में जाएगा मतलब कहने का 24 और 600 दोनों में आई-वन करेंट ही में सेंट फ्लोर जी है इसलिए हो आपस में सिर्जोगें सब्स्क्राइब चांप्र 1500 क्या यह हो जाएगा Himself कितना ऊजाएगा यह हो जाएगा extrem div आप देखे 15 प्लस 5 कितना हो जाएगा 20 यह कितना हो गया हमारा 20 ओम यह आ गया 15 प्लस 5 इस 20 ओम यह सॉल कर लिया यह आ गया 20 ओम आप देख सकते हैं यहां पस से कि अगें यह दिए मुग को डाउट हो रहा है कि 30 ओम और 20 ओम आपस में सिरिज तर की पैलल है कर दिए यहां पस कॉरेंट नर्च यहां पर कंद्न हो ने का मतलब है कि अपर नोग हुग है क्या होता है मैंना अप बताया हूब है अपर만 च्ण का रवेज्टियो में 30 इंटुट 20 इपन्स क्या हुआटा है कोista तो कितना हो गया यह यह ओ गया 600 और यह कितना हो गया 5050 यह कड़ गया और यह कितना बचा 12 तो मतलब कितना आएगा यह आएगा 12 Ohm तो इन दोने को 12 Ohm ठीक अब सर्किट हमारा बहुत ही सिंपल हो चुका है अब आप इसको गार से यहां पर देखेंगी तो हमको यहां पर क्या करना है हमको निकाला था रजिस्टेस बिट्विन दा एए और एंड बी और एंड बी के बीच में केवल एक ही ब्रांच है मतलब 10 Ohm आपस में क्या हो गया यहां पर सीरीज हो गया तो इसका अंसर क्या जाएगा 10 प्लस 2 इक्वल टू 22 Ohm तो A और B के बीच में एकुन डिस्टेस कितना आएगा यहां पर आएगा 22 Ohm ओके तो देखें यह मैंने अभी आपको एक एक बहुत ही सिंपल सा और एक अच्छा वालम यहां पर लिय है जो हमने सॉल किया है एक कुंट रिजिस्टेस निकाला है विद्धी हेल्प ऑफ दी ट्रांस्फर्मेशन रॉम डिल्टा टू स्टार्ट सर्किट्री ठीक है आपको आपको अपने आप जब आप सॉल कर रहे हैं आपको कहीं पर किसी भी प्रकार का प्रॉलम हो रहा है एक प्रक्षा लगा होगा आपको यहां पर सची है समझ में आई होगी यदि आपको इसमें और वीडियो चाहिए स्टापिक के उपर आप कमेंट बॉक्स में लिखे हम इसमें और बॉलम लेके आएंगे राइट सो थैंक यू फॉर नाव